नमस्कार दोस्तों, Magento tutorial के इस सीरीज़ में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में आपने देखा कैसे हमने लोकल सिस्टम पे मैजेंटो इंस्टॉल किया है। Magento tutorial के इस भाग में हम देखेंगे कि हम कैसे मैजेंटो में प्रोडक्ट कैटेगरी क्रिएट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम वैम्प सर्वर को स्टार्ट कर देंगे। हमने ऑलरेडी वैम्प सर्वर को स्टार्ट कर रखा है, जो कि हमें इस ग्रीन सिंबल से पता चल रहा है। नाउ सबसे पहले इसके हम एडमिन पैनल में लॉगिन कर लेंगे। मेरा यूजर आईडी है एडमिन एंड पासवर्ड है admin123। Now सबसे पहले हम कैटलॉग में जाएंगे। कैटलॉग के बाद मैनेज कैटेगरी पे क्लिक करेंगे। नाउ सबसे पहले हम डिफ़ॉल्ट कैटेगरी पे क्रिएट करेंगे, then add सब कैटेगरी पे क्लिक करेंगे। मैं यहाँ एक कैटेगरी क्रिएट करता हूँ और जिसका नाम मैं देता हूँ सोलर पैनल, और इसे मैं यस कर देता हूँ। और URL की हम बाय डिफ़ॉल्ट भी छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं इसे सोलर पैनल कर देता हूँ। सोलर पैनल के डिस्क्रिप्शन में मैं लिखता हूँ इनोवा सोलर पैनल। हम यहाँ कोई इमेज रख सकते हैं, फिलहाल के लिए मैं कोई इमेज नहीं रखता हूँ। पेज टाइटल में मैं इसे सोलर पैनल ही रख देता हूँ। आप कुछ और भी रख सकते हैं। मेटा कीवर्ड में मैं सोलर पैनल रख देता हूँ। इसके लिए मैं आपको आगे एक स्पेशल ट्यूटोरियल प्रोवाइड करूँगा जिसमें मैं मैजेंटो के SEO के रिगार्डिंग डिस्कस करूँगा। इंक्लूडिंग नेविगेशन मेनू को मैं यस कर देता हूँ। अब इसे मैं सेव कर देता हूँ। अब हम रिफ्रेश करके देख सकते हैं कि हमारा कैटेगरी क्रिएट हुआ है या नहीं हुआ है।
अब हम देख सकते हैं कि हमारा ये कैटेगरी क्रिएट हो चुका है। सिमिलरली हम दूसरा कैटेगरी भी क्रिएट कर सकते हैं सेम पैटर्न से। सबसे पहले हम डिफ़ॉल्ट कैटेगरी पे जाएंगे। डिफ़ॉल्ट कैटेगरी पे के बाद हम ऐड सब कैटेगरी पे क्रिएट करेंगे और मैं यहाँ पे डालता हूँ सोलर स्ट्रीट लाइट। अब हम सेम पैटर्न को फॉलो करेंगे, इसे एक्टिव कर देंगे। इसे हम सोलर स्ट्रीट लाइट और इसके डिस्क्रिप्शन में हम इनोवा सोलर स्ट्रीट लाइट लिख देते हैं, जिसे हम बाद में चेंज कर सकते हैं। पेज टाइटल में सेम डाल देता हूँ, मेटा डिस्क्रिप्शन सेम। अगेन मैं इसे सेव कर देता हूँ। अब हम देखते हैं कि हमारा दूसरा कैटेगरी भी क्रिएट हो गया। सिमिलरली अगर हम चाहें कि हमें सोलर स्ट्रीट लाइट के अंदर एक कैटेगरी क्रिएट करना है तो सबसे पहले हम सोलर स्ट्रीट लाइट पे क्लिक करेंगे और इसके अंदर हम ऐड सब कैटेगरी करेंगे और यहाँ हम डालेंगे सोलर स्ट्रीट लाइट, यहाँ 5 वाट। इसे मैं एक्टिव करता हूँ। इसे हम छोड़ भी सकते हैं, ये बाय डिफॉल्ट URL ले लेगा। डिस्क्रिप्शन में मैं फॉर the time के लिए solar street light for 5 watt रख रहा हूँ। फिर मैं इसे सेव कर दूंगा। अब हम देख पा रहे हैं solar street light for 5 watt इसके अंदर क्रिएट हो चुका है। अब इसे हम रिफ्रेश कर लेंगे। अब हम देख रहे हैं solar street light for 5 watt show हो रहा है।
ओके, इस भाग के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं अगले सीरीज में। अगले सीरीज में हम देखेंगे कि हम कैसे Magento में प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। इसे प्रैक्टिस करें, खुद से कैटेगरी क्रिएट करें और हाँ, हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हमारे अपकमिंग वीडियो ट्यूटोरियल के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे। Thanks for watching.